नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे आईएसएल से जुड़े ट्रांसफ़र न्यूज़ के बारे में। तो दोस्तों, इस हफ्ते हम सभी को बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग ट्रांसफ़र देखने को मिला है, तो दोस्तों उसी के बारे में हम फुल डिटेल्स में इस वीडियो में बात करेंगे। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बात करने से पहले मैं आप सभी से छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं कि अभी तक आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए। तो दोस्तों पहला अपडेट है जमशेदपुर एफसी से जुड़े। तो दोस्तों केरला ब्लास्टर एफसी के jordan murray को जमशेदपुर एफसी ने अपनी टीम में ऑफिशियली साइन करवा लिया है। तो दोस्तों तीन सालों का कॉन्ट्रैक्ट है jordan murray का जमशेदपुर एफसी के साथ। साल 2023 जून के महीने में jordan murray का कॉन्ट्रैक्ट खत्म होगा जमशेदपुर एफसी के साथ। तो हम सभी को jordan murray सीजन 8 में यानी आईएसएल सीजन 8 में जमशेदपुर एफसी के जर्सी में खेलते हुए दिखेंगे। तो दूसरा अपडेट है दोस्तों fcgoa के तरफ से। तो दोस्तों fcgoa ने ishan pandita के साथ अपना कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन करवा लिया है। तो दोस्तों ishan pandita के साथ fcgoa ने तीन सालों का कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन करवाया है। तो दोस्तों साल 2023 जून के महीने में ishan pandita का कॉन्ट्रैक्ट एंड होगा fcgoa के साथ। और दोस्तों तीसरा अपडेट है atk mohun bagan FC को लेकर। तो दोस्तों जैसे कि हम सभी को पता चल चुका है कि दीपक टंगड़ी साइन कर चुके हैं atk mohun bagan FC की टीम में और इन्होंने साइन किया है दोस्तों तीन सालों के कॉन्ट्रैक्ट पर। तो मतलब दोस्तों साल 2023 जून के महीने में atk mohun bagan FC के साथ दीपक टंगड़ी का कॉन्ट्रैक्ट खत्म होगा। तो मतलब दोस्तों आने वाले तीन साल में हम दीपक टंगड़ी को atk mohun bagan FC के जर्सी में खेलते हुए देख पाएंगे। तो दोस्तों चौथा अपडेट के बारे में अब हम बात करते हैं। तो दोस्तों चौथा अपडेट है रफाइल क्रिवेलारो को लेकर। तो दोस्तों चेन्नई एफसी के लिए फिर से खेलते हुए दिखेंगे हम सभी को रफाइल क्रिवेलारो, क्योंकि दोस्तों चेन्नई एफसी ने रफाइल क्रिवेलारो को कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन का ऑफर दिया था और रफाइल क्रिवेलारो ने ऑफिशियली कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन के पेपर में साइन कर दिया है। तो दोस्तों दो सालों का कॉन्ट्रैक्ट बढ़ाया गया है रफाइल क्रिवेलारो के साथ चेन्नई एफसी ने बढ़ाया है। तो दोस्तों दो साल और चेन्नई एफसी के जर्सी में खेलते हुए दिखेंगे रफाइल क्रिवेलारो। तो अब हम बात करते हैं दोस्तों सलाम रंजन सिंह के बारे में। तो दोस्तों atk mohun bagan FC के सलाम रंजन सिंह ने अब ऑफिशियली चेन्नई एफसी के लिए साइन कर दिया है दोस्तों। और सलाम रंजन सिंह ने कहा है कि वो चेन्नई एफसी के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन करना चाहेंगे और वो अपना हंड्रेड परसेंट देना चाहते हैं, क्योंकि atk mohun bagan FC में सलाम रंजन सिंह को उतना ज़्यादा मौका नहीं मिला एंटोनियो लोपेज हबास के अंडर में, लेकिन वो चाहते हैं चेन्नई एफसी के लिए उनको प्रॉपर मौका मिले ताकि वो अपने आप को साबित कर सके। लेकिन दोस्तों हम जानते हैं सलाम रंजन सिंह बहुत ज़्यादा पोटेंशियल वाले प्लेयर है और अच्छे सेंटर बैक के खिलाड़ी है। तो दोस्तों चलिए अब हम बात करते हैं आज के लास्ट अपडेट के बारे में। तो दोस्तों आज का लास्ट अपडेट है bangaluru fc को लेकर। तो दोस्तों bangaluru fc मैनेजमेंट ने ऑफिशियली अपने न्यू सेंटर बैक के खिलाड़ी का नाम अनाउंसमेंट कर दिया है और इस खिलाड़ी का नाम है दोस्तों एलन कोस्टा। और एलन कोस्टा के बारे में अगर बात किया जाए तो ये ब्राज़ील से बिलोंग करते हैं और इनका उम्र है दोस्तों 30 साल और bangaluru fc ने इनको तीन साल के कॉन्ट्रैक्ट पर साइन करवाया है। तो दोस्तों साल 2023 के जून के महीने में इनका कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म होगा दोस्तों। तो दोस्तों फिलहाल ये वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा और अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ। और अभी तक आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दो। तो चलिए दोस्तों अब हम मिलते हैं अपने दूसरे वीडियो में।